अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब ठीक होंगे। गाइस मैं आज आपको बहुत ज़बरदस्त सी सर्दियां हैं तो होंठ जो फटे फटे से हो जाते हैं और स्मूथ नहीं रहते हैं, तो उसके लिए मैं आपको बहुत ज़बरदस्त सा एक homemade स्क्रब बताऊंगी रोज़ का। तो इससे पहले कि हम वीडियो में आगे चलें, प्लीज़ सब्सक्राइब my channel, इसे लाइक करें, शेयर करें ताकि अच्छी अच्छी वीडियोस आप तक पहुंच सके। तो homemade lip scrub हम बने हम बनाएंगे गाइस। तो ये बहुत ही अच्छा स्क्रब मैं बता रही हूँ आपको गाइस, जो आप घर में भी बना सकते हैं ज़बरदस्त सा। तो उसके लिए गाइस हमें चाहिए रोज़ पेटल्स, ठीक है। ये देखें, ये गुलाब की पत्तियों का पाउडर है, ठीक है। ये थोड़ा सा हमने मोटा लिया है, ठीक है। एक तो पाउडर बिल्कुल पाउडर फॉर्म में होता है, ये हमने थोड़ा दरदरा सा लिया है, ठीक है, थोड़ा सा। तो इसके लिए हमें एक चम्मच तकरीबन हमने ये रोज़ पेटल्स लिए हैं, सूखी हुई हैं guys, dry dry rose petals हैं। इसकी स्मेल भी बहुत ही अच्छी है। तो हमने घर में ही इसे सुखाया, आप जैसे चाहे बाज़ार से भी आती हैं वो ले सकते हैं। तो ये स्मूथ करता है, गुलाब की जो पत्तियां हैं लिप्स को स्मूथ बनाएंगी, और जब स्क्रब करेंगे आप तो इस रंग में भी बहुत अच्छा pink Lips करेगी। तो और लिप्स पे जो डेड स्किन होती है उसे भी साफ़ करेगी और नरम और मुलायम होठों को बनाएगी। और इसके बाद गाइस हमें चाहिए शुगर लेंगे हम, ठीक है, चीनी को, जो घर में आम चीनी होती है उस वो लेंगे गाइस, क्योंकि स्क्रबिंग बहुत अच्छा करती है, ठीक है। एक चम्मच हमने तकरीबन चीनी को भी ले लिया, ठीक है गाइस। अब चीनी जो होती है बहुत अच्छी स्क्रबिंग करती है और डेड स्किन को हटाती है, ठीक है। हमने ये ले ली। अब हम गाइस इसमें मिक्स करेंगे शहद को, ठीक है। शहद बहुत ही ज़्यादा स्मूथ बनाता है स्किन को और बहुत ही इसका शाइनी करता है स्किन को, ठीक है। हम इसमें इतना शहद डालेंगे गाइस कि ये हमारा एक बहुत ही अच्छा सा स्क्रबिंग में मिक्सचर बन जाए, ठीक है। हम इसको इस तरह मिक्स करेंगे। ये बहुत ही अच्छा स्क्रब है गाइस होठों के लिए, जो घर के अज्जा से ही बना है और स्मूथ करता है विदाउट साइड इफ़ेक्ट। आप इससे इस रबिंग कर सकते हैं, उनको मसाज करते हुए होठों को अच्छी तरीके से। हमने हम इसमें और शहद को ऐड करेंगे ताकि ये हमारा बहुत ही अच्छा एक मिक्सचर बन जाए, ठीक है गाइस। तो इसे हम मिक्स कर लेंगे गाइस। तो ये हमारा बहुत ही अच्छा एक मिक्सचर बन गया है रोज़ पेटल्स एंड हनी और घर की शुगर से ही गाइस हमारा बहुत ही अच्छा lip scrub बन गया है, ठीक है। हम इस तरह से इसको ये देखिए हम हाथों पे भी बता दूं मैं आपको कि किस तरह से, इस तरह से लेके आप इस तरह से देखें स्क्रबिंग कितनी अच्छी हो रही है इससे। तो इस तरह से इस, इस तरह से हल्के हाथों से इसको हम मसाज करेंगे। तो ये जो शुगर है और गुलाब की पत्तियों का इसमें पाउडर है, तो ये स्किन को स्मूथ बनाएंगी, डेड स्किन को हटाएंगी। इस तरह से आप रबिंग करते हुए होठों को हल्के हाथों से और दो मिनट बस इसको मसाज करें और फिर सादे पानी से धो लें। तो ये हमारा बहुत ही अच्छा रोज़ पेटल्स का तैयार है गाइस स्क्रब। आप इसे इस तरह के कंटेनर में सेव कर लें और इसको रोज़ सोते सोने से पहले मसाज करें और फिर सादे पानी से दो मिनट बाद वॉश आउट कर दें। तो ये बहुत ही अच्छा स्क्रब है, स्मूथ बनाएगा और पिंक करेगा होठों को। तो I hope कि आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching guys.